भी मोलर मास हमें मालूम है, मोलर मास हमें को क्या कहता है, देन हाउ मेनी एटम भी मोलर मास हमें मालूम। Hello everyone, welcome to Horizon Academy, myself Umesh Yadav. जैसा कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि आज हम क्या करने वाले हैं, क्वेश्चंस करने वाले हैं। तो पहले हम एक जो बेसिक क्वेश्चंस हैं मोल के वो यूज़ करेंगे और फिर उसके बाद mole concept के क्वेश्चंस लगाएंगे, ठीक है ना। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे टोटल 15 क्वेश्चंस हैं, तो एक एक करके अब ये सारे क्वेश्चंस को समझेंगे। अच्छे क्वेश्चंस हैं, ठीक है ना। आइसोटोप्स के ऊपर क्वेश्चंस यहाँ पे हम करेंगे, एवरेज मॉलिक्यूलर मास के ऊपर क्वेश्चंस हैं, तो काफ़ी जनरल क्वेश्चंस हैं ये। तो पहले ये जनरल क्वेश्चंस कर लेते हैं, फिर इसके बाद mole concept के क्वेश्चंस लगाएंगे, तो धीरे धीरे करेंगे, ठीक है ना। और इसमें दो होमवर्क भी हैं, तो 15 क्वेश्चंस मैं करूंगा और दो होमवर्क आपके लिए हैं। तो स्टार्ट करते हैं, चलो। तो देखो सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं जरा, फर्स्ट क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन देखो जरा क्या कहता है, an element is found in nature in two isotopic forms with mass numbers A minus one and A plus three. मतलब एक एलिमेंट है जो कि नेचर में दो आइसोटोपिक फॉर्म में प्रेजेंट होता है, जिसका मास नंबर हमें दे रखा है। अब मुझे नहीं पता कि कौन से आइसोटोपिक फॉर्म में है और हमें उससे कोई मतलब भी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर इसका मास नंबर दे रखा है ए माइनस में वन एंड ए प्लस में थ्री, ठीक है। तो ये जो एलिमेंट है आपके दो आइसोटोपिक फॉर्म में एग्जिस्ट करता है और इसके, इसका मास नंबर आपको दे रखा है A minus one and A plus three. तो ये मैंने इसके मास नंबर लिख दिए हैं। आगे क्या कहता है, if the average atomic mass of the element is found to be A. अभी जो इसका एवरेज एटॉमिक मास है, इसका जो एवरेज एटॉमिक मास है, एवरेज एटॉमिक मास वो आपको कितना दे रखा है, ए दे रखा है। अब देखो आगे क्वेश्चन में क्या पूछता है, then the relative abundance of the heavier isotope in the nature. तो जो हैवियर आइसोटोप है उसका आपको क्या बताना है, उसका अबेंडेंस बताना है। क्या बताना है, उसका अबेंडेंस है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो <clears throat> सबसे पहले तो ये बताओ कि यहाँ पे हैवियर आइसोटोप कौन सा है। एक आइसोटोप ये है जिसका मोलर मास ये दे रखा है ए माइनस वन, और दूसरा एक आइसोटोप है जिसका मोलर मास हमें ए प्लस में थ्री दे रखा है। तो पहले तो इन दोनों में से बताओ कि हैवियर आइसोटोप कौन सा है। तो हैवियर आइसोटोप आपका ये वाला है, क्योंकि इसका मास ज़्यादा है तो ये हैवियर आइसोटोप हो गया। तो अब मैं क्या करता हूँ, इसका, इसकी जो अबेंडेंस है इसको मैं इस, मान लेता हूँ कि ये एक्स परसेंटेज है। कितना है, एक्स परसेंटेज है।
तो क्योंकि यहाँ पर ये जो एलिमेंट है दो ही आइसोटोपिक फॉर्म में प्रेजेंट है, दो आइसोटोपिक फॉर्म में प्रेजेंट है, दोनों का मास नंबर हमें दे रखा है। तो जो हायर वाला आइसोटोप है उसका मैंने एक्स परसेंटेज मान लिया, तो दूसरे वाले का क्या होगा, क्योंकि टोटल दोनों का कितना होता है, हंड्रेड होगा। भाई जैसे अगर मान लो कोई एलिमेंट तीन आइसोटोपिक फॉर्म में प्रेजेंट है तो तीनों की अबेंडेंस का सम कितना होगा, हंड्रेड परसेंट होगा। लेकिन यहाँ पर दो है तो हमने एक का एक्स परसेंट मान लिया तो दूसरे का क्या हो जाएगा, हंड्रेड माइनस एक्स परसेंटेज हो जाएगा। तो इस वाले का क्या हो जाएगा, हंड्रेड माइनस में एक्स परसेंटेज है। आप समझ रहे हो? अब लगाओ एवरेज एटॉमिक मास का फॉर्मूला। आइसोटोप्स के केस में मैंने आपको क्या बताया था, तो एवरेज एटॉमिक मास आपको दे रखा है ए इज इक्वल टू आपको मास नंबर मतलब एटॉमिक मास को उसके अबेंडेंस से मल्टीप्लाई करनी होती है। तो करो जरा, ए प्लस में थ्री इंटू एक्स अपॉन में हंड्रेड, ठीक है, या तो आप अपॉन में दोनों के हंड्रेड लिखो, उससे कोई दिक्कत नहीं है, plus A minus one into hundred minus X upon में हंड्रेड, ठीक है। अब जरा इसे सॉल्व करते हैं, एक बार सॉल्व कर लेते हैं। देखो इधर तो हंड्रेड तो इधर आ गया, तो ये हो गया hundred A is equal to A into X plus में थ्री एक्स प्लस इस ब्रैकेट को खोल लो तो ये हो जाएगा आपका हंड्रेड ए माइनस में ए एक्स माइनस में हंड्रेड और ये प्लस एक्स, ठीक है। हम्म। तो आप जरा इसे देखो जरा कौन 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 से कट रहे हैं। हंड्रेड ए से हंड्रेड ए कैंसिल हो गया, ठीक है ना, हंड्रेड ए से आपका हंड्रेड ए कैंसिल हो गया, ये हो गया आपका। और कुछ ये देखो ए एक्स है और ए एक्स है, तो इससे ये कैंसिल हो गया आपका। तो यहाँ पे क्या बच गया, थ्री एक्स प्लस में एक्स माइनस में हंड्रेड बच गया, ठीक है। तो माइनस हंड्रेड उठा के इधर ले आओ तो ये हंड्रेड हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा आपका फोर एक्स, मतलब four x is equal to कितना आ गया आपका हंड्रेड आ गया। तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी हंड्रेड अपॉन में फोर, यानी कि आपका कितना हो गया ये पच्चीस परसेंट है, समझ रहे हो। तो जो आपका हायर आइसोटोप है, हैवियर आइसोटोप, जिसका मास नंबर ज़्यादा है, एटॉमिक मास ज़्यादा है, उसका जो अबेंडेंस है, परसेंटेज ऑफ अबेंडेंस है, वो कितना आ रहा है, ट्वेंटी फाइव परसेंट आ रहा है, ठीक है, ट्वेंटी फाइव परसेंट। और हमें हैवियर आइसोटोप मतलब हायर आइसोटोप का ही अबेंडेंस पूछा था उसने, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट इसका आंसर हो जाएगा। तो सी ऑप्शन सही है। सबको क्लियर है? तो ये आइसोटोप के ऊपर क्वेश्चन हो गया। चलो स्क्रीनशॉट कर ले लो इसका, आगे बढ़ते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ले लिया सबने स्क्रीनशॉट, कोई दिक्कत किसी को इसमें? चलो आगे बढ़ते हैं।
सेकंड क्वेश्चन देखो जरा, सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन देखो। Suppose the elements X and Y, दो एलिमेंट हैं एक्स एंड वाई, दोनों मिलके दो कंपाउंड्स बनाते हैं X Y two and X three Y two. भाई दो कंपाउंड्स बन रहे हैं, एक है एक्स वाई टू और एक है आपका एक्स थ्री वाई टू, ये दो कंपाउंड है आपके। आगे क्या कहता है, when 0.1 moles of X Y two weighs 10 gram, यानी कि जब आप एक्स वाई टू के 0.1 moles लेते हो तो उसका वजन कितना होता है, 10 ग्राम होता है। और जब आप दूसरे वाले कंपाउंड के 0.05 moles लेते हो तो उसका वजन कितना होता है, 9 ग्राम होता है। तो आपको क्या बताना है, एक्स और वाई का एटॉमिक मास बताना है, ठीक है, एक्स और वाई का एटॉमिक मास बताना है। तो कोई दिक्कत नहीं है, एक्स का एटॉमिक मास मान लेते ए है, इसका एटॉमिक मास मान लेते ए है ए, और इसका एटॉमिक मास मान लेते बी है। तो इस कंपाउंड का मोलर मास बताओ। अब मोलर मास कैसे निकालते हैं ये मैंने आपको बताया था भाई। उस कंपाउंड मतलब उसके मॉलिक्यूलर फार्मूला में जितने भी एलिमेंट्स के एटम्स होंगे सबके एटॉमिक मास को आप ऐड करोगे, ठीक है, तो सबके एटॉमिक मास को ऐड कर दो। तो एक्स का ए एटॉमिक मास कितना है ए, और बी का सॉरी वाई का एटॉमिक मास कितना है बी है। तो ये हो गया ए प्लस में टू बी, तो ये इसका मोलर मास हो गया। इसका मोलर मास क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा थ्री ए प्लस में टू बी, ये इसका मोलर मास हो गया, ठीक है। दोनों का हमने मोलर मास लिख लिया, सुना की बात है, ठीक है ना। और मैंने आपको ये भी बताया था कि जो मोलर मास होता है वो हमेशा एक मोल का मास होता है, मोलर मास हमेशा एक मोल का मास होता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो जरा, पहले वाले कंपाउंड के लिए क्या कहता है वो कि एक्स वाई टू के जब आप 0.1 मोल लोगे, 0.1 मोल लोगे तो फिर उसका वजन कितना होगा, 10 ग्राम होगा। चलो करते हैं, पहले एक्स वाई टू के लिए देख लेते हैं जरा, एक्स वाई टू इसके लिए देख रहे हैं। तो देखो अगर मैं एक्स वाई टू का इतना मास लूंगा जो इसका मोलर मास है, जो इसका मोलर मास है, तो ये तो हमेशा एक मोल का मास होता है। <clears throat> ए प्लस में टू बी ग्राम, तो इतना मास कितने moles का है, इसके एक मोल का मास है। कितने moles का है, एक मोल का मास है। तो बताओ एक ग्राम, तो बताओ एक ग्राम का मास कितना हो जाएगा, मतलब एक ग्राम का के लिए moles कितने हो जाएंगे। आप जैसे मर्जी कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ moles भी दे रखा है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है ना। <coughs> हम moles की टर्म्स में ही कर लेते हैं।
तो वन mole, वन mole का वेट क्या है, इसका मोलर मास है ए प्लस में टू बी, इतने ग्राम एक mole के लिए। ठीक है, तो बताओ 0.1 mole का वेट कितना होगा। जब एक mole का पता है तो आप कितने भी moles का निकाल सकते हो, दो का निकाल लो, पांच का निकाल लो, हजार का निकाल लो, जितने मर्जी का निकाल लो। तो 0.1 moles का वेट कितना हो जाएगा, तो सिंपल है, मल्टीप्लाई कर दो, तो 0.1 इंटू ए प्लस में टू बी। तो 0.1 mole का जो वेट होगा वो इतना होगा, और उसने 0.1 mole का वेट दे रखा है 10 ग्राम, तो इज इक्वल टू क्या आ जाएगा ये 10 ग्राम। आप समझ रहे हो कितना आ गया, 10 ग्राम। अब देखो यहाँ से अगर पॉइंट हटाओगे तो अपॉन में 10 आ जाएगा, 10 इधर चला गया, तो ये क्या हो गया ए प्लस में two B is equal to hundred. तो एक इक्वेशन आपकी यहाँ से बन गई, मतलब इस कंपाउंड से एक इक्वेशन आ जाएगी, दूसरे कंपाउंड से दूसरी इक्वेशन आ जाएगी। तो दो वेरिएबल दो इक्वेशन आता है सॉल्व करना आपको, कर लेंगे इसे। <clears throat> चलो दूसरी इक्वेशन बनाते हैं, जरा दूसरी इक्वेशन बना लेते हैं। अब मैं दूसरा कंपाउंड ले रहा हूँ, कंपाउंड कौन सा है दूसरा, एक्स थ्री वाई टू है मेरा। ठीक है, अब यहाँ पर देखो इसका भी मोलर मास हमें मालूम है, मोलर मास हमेशा एक mole का मास होता है, तो वन mole, वन mole का मास क्या, इसका मोलर मास है कितना, थ्री ए प्लस में टू बी ग्राम, ये हो गया आपका। तो एक mole का मास मालूम है, अब इसने कितने moles का बोल रखा है, zero point zero five moles का बोल रखा है। तो एक mole का पता है, आप कितने moles का भी निकाल लो, तो मल्टीप्लाई कर दो, तो ये क्या हो जाएगा zero point zero five into three A plus में two B is equal to कितना आ जाएगा, क्योंकि zero point zero five moles का वेट हमें क्वेश्चन में गिवन है, तो ये कितना है, 9 है। अब यहाँ से डेसिमल हटाओगे तो दो जीरो नीचे आ जाएंगे, अब 5 को इससे काटोगे तो कितना हो जाएगा, 20 हो जाएगा। ठीक है, अब 20 को उठा के उधर ले जाओ, तो ये क्या हो गया, थ्री ए प्लस में two B is equal to एक सौ अस्सी। बात समझ आ रही है, ठीक है ना। तो दो इक्वेशन हो गई हैं, एक इक्वेशन आपकी ये हो गई, ये फर्स्ट इक्वेशन हो गई, और ये आपकी सेकंड इक्वेशन हो गई, समझ रहे हो ना। तो ये दो इक्वेशंस बन गई हैं। अब दो वेरिएबल्स हैं, दो वेरिएबल्स हैं और हमारे पास दो इक्वेशन है, तो बड़े इजीली आप इसे सॉल्व कर सकते हो। तो कर लेते हैं सॉल्व इसे। तो देखो हमें किसी से मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे टू बी है, टू बी है, कैंसिल हो जाएगा। तो पकड़ लो इसे, ए प्लस में two B is equal to hundred, और इसको देख लेते हैं थ्री ए प्लस में two B is equal to एक सौ अस्सी, ये है, माइनस कर देते हैं, माइनस माइनस माइनस, तो टू बी से टू बी हो गया कैंसिल, थ्री ए में से ए माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा, माइनस का टू ए, और माइनस एक सौ अस्सी में से सौ करोगे तो माइनस अस्सी आ जाएगा, माइनस माइनस कैंसिल हो गया, ए इज इक्वल टू कितना आ गया, फोर्टी आ गया। अब बताओ ए मैंने किसका एटॉमिक मास ले रखा था, एक्स का, तो एक्स का एटॉमिक मास कितना आ रहा है, फोर्टी ग्राम आ रहा है।
एक्स का एटॉमिक मास कितना आ रहा है, 40 ग्राम। अब आप इसको क्या कर सकते हो, किसी भी इक्वेशन में पुट कर सकते हो, आपकी मर्जी है। पहली वाली इक्वेशन में पुट कर लेते हैं, ए की वैल्यू 40, तो 40 प्लस में two B is equal to कितना, 100 है। तो two B is equal to कितना आ जाएगा आपका, 40 इधर ले जाओगे तो 100 माइनस 40 कितना हो जाएगा, 60 हो जाएगा, 60। अब इसे 2 से काट लो तो बी इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, 30। इसका मतलब है कि वाई का जो एटॉमिक मास है वो कितना है, 30 ग्राम है। सबको समझ में आ गया? तो इस तरीके से हमने एक्स और वाई का एटॉमिक मास कैलकुलेट कर लिया है, ठीक है ना। हमने दोनों का मोलर मास पहले देखा, दोनों कंपाउंड का मोलर मास, क्योंकि मोलर मास हमेशा एक मोल का मास होता है, ठीक है। और उन्होंने एक पर्टिकुलर moles के वेट दे रखे हैं दोनों कंपाउंड्स के। जैसे एक्स वाई टू कंपाउंड की बात करूँ तो उसके 0.1 मोल का वेट 10 ग्राम दे रखा है, और दूसरा जो कंपाउंड है उसके 0.05 moles का वेट दे रखा है 9 ग्राम। जब मुझे एक मोल का वेट पता है जो कि मोलर मास होता है, तो मैं कितने भी moles का निकाल सकता हूँ। तो इस तरीके से आप ये चीज़ दोनों कंपाउंड में लगाओ तो आपकी दो इक्वेशंस बन जाएंगे, और दो वेरिएबल्स हैं, दो इक्वेशंस हैं, उसे सॉल्व करना हमें आता है, ठीक है। चलो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो। आगे फिर थर्ड क्वेश्चन पे आते हैं, कर लो, हो गया। चलो नेक्स्ट देखते हैं third question. Third question, third question देखो जरा क्या कहता है। If M atoms of X, मतलब एक्स के एम एटम्स हैं जिसका वेट कितना दे रखा है, 15 ग्राम दे रखा है, and four M atoms of element, four M atoms of elements whose atomic weight is thirty U, ठीक है, कितना दे रखा है, थर्टी यू दे रखा है। चलो एंड वेट 45 ग्राम। यहां पे देखो क्या कह रहा है कि एक एक्स एटम, मतलब एक एक्स एलिमेंट है जिसका एम एटम्स ले रहे हैं, लिख लेते हैं इसे। एक्स एलिमेंट है जिसके हम क्या ले रहे हैं, एम एटम्स ले रहे हैं, एम एटम्स। तो एम एटम्स का जो वेट है वो कितना दे रखा है, 15 ग्राम दे रखा है। ये सही है, है ना। अब आगे वाला पार्ट पढ़ते हैं। आगे वाला पार्ट क्या कहता है कि एक एलिमेंट है, अब मुझे नहीं पता कौन सा है, यहाँ पे तो इसने एक्स बोल दिया था, लेकिन एक एलिमेंट है आपका, कोई भी हो सकता है। तो उसके फोर एम एटम्स का जो मास है वो 45 ग्राम है, फोर एम एटम्स का मास 45 ग्राम। और जो ये, जो ये एलिमेंट है कोई भी हो, उसका एटॉमिक मास हमें दे रखा है थर्टी यू दे रखा है, थर्टी यू। तो एक एलिमेंट मैं ई ले लेता हूँ, ई ले रहा हूँ, तो इसके फोर एम एटम्स का, फोर एम एटम्स का मास कितना दे रखा है, 45 ग्राम दे रखा है, 45 ग्राम। और इसका एटॉमिक मास भी हमें दे रखा है, इसका एटॉमिक मास है।
एटॉमिक मास कितना है? थर्टी ग्राम। अब इसमें मत पढ़ो, ठीक है ना, यहाँ पे यू दे रखा मैंने ग्राम लगा दिया। अब आपको पता है कि जब मैं ग्राम में लिख रहा हूँ, थर्टी को ग्राम में लिखूंगा तो उसके एक मोल एटम का मास हो जाएगा, मतलब ग्राम एटॉमिक मास या सिंपल मोलर मास है। एटॉमिक मास है तो फिर उसके एक एटम का मास है, इसलिए यू में लिखा हुआ है। तो वो सारी चीज़ें मैं आपको पहले ही समझा चुका हूँ, ठीक है। तो जब पर्टिकुलर इसी के ऊपर क्वेश्चन आता है तब आप ये चीज़ें ध्यान में रखोगे, नहीं तो फिर आप तो ठीक है ना ऐसे ही सॉल्व करोगे, क्योंकि हम एक एटम के मास को तो लिखते ही नहीं कभी भाई, वो तो बहुत छोटी वैल्यू होती है, जब भी हम उसे लिखते हैं उसका मोलर मास ही लिखते हैं, तो वही लिखा मैंने। तो एक्स के एम एटम्स का वेट कितना है? पंद्रह ग्राम, ठीक है। और एक एलिमेंट है जिसका, जिसके लिए भी आपको क्या दे रखा है, फोर एम एटम्स का वेट पैंतालीस ग्राम दे रखा है, इसका एटॉमिक मास भी आपको दे रखा है, ठीक है। तो आप चाहो तो यहाँ से इसके लिए दूसरे वाले एलिमेंट के लिए नंबर ऑफ moles निकाल सकते हो। तो नंबर ऑफ moles क्या हो जाएंगे इसके, नंबर ऑफ moles क्या हो जाएंगे, given mass, given mass divided by इसका मोलर मास है, डिवाइडेड बाय इसका मोलर मास है, ये आ जाएगा आपका, ठीक है। तो इसको ज़रा काट लेते हैं एक बार, तो पाँच से काटा मैंने तो ये नौ और ये छः, मतलब ये कितना आ गया थ्री बाई टू, इतने moles आ गए, डेढ़ moles, ठीक है ना, कितना आ रहा है डेढ़ moles. अब देखो एक मोल में तो हमें एटम्स पता ही होते हैं, एक मोल में तो मुझे एटम्स पता ही होते हैं। वन मोल, वन मोल में कितने एटम्स होते हैं, एन ए एटम्स होते हैं, कितने होते हैं, एन ए एटम्स हैं, ठीक है। तो थ्री बाई टू moles में कितने हो जाएंगे, मल्टीप्लाई कर दो, थ्री बाई टू में कितने हो जाएंगे, मल्टीप्लाई कर दो, तो three by two into N A, इतने एटम्स होंगे, ठीक है ना, three by two into N A इतने एटम्स होंगे, जो कि किसके बराबर होगा, जो कि आपका फोर एम एटम्स के बराबर होगा, फोर एम एटम्स ये हो जाएगा आपका। समझ गए, इतनी चीज समझ में आ गई है। आगे क्या कहता है, determine the atomic weight of X. X का आपको एटॉमिक वेट निकालना है, कोई दिक्कत नहीं है, कर लेते हैं भाई। अब यहाँ पे देखो एम एटम्स का वेट कितना है, पंद्रह ग्राम। एम एटम्स का वेट कितना है, पंद्रह ग्राम, ये लो एम एटम्स का वेट है हमारा पंद्रह ग्राम। अगर मैं एन ए एटम्स का वेट निकाल लूं, अगर मैं एन ए एटम्स का वेट निकाल लूं तो एन ए एटम्स का वेट क्या होता है, उसका एटॉमिक मास होता है। एन ए एटम्स का वेट क्या होता है, उसका एटॉमिक मास होता है, ठीक है। तो एक एटम का वेट निकाल लो तो ये क्या हो जाएगा, fifteen by divided by M, ये आ जाएगा। एन ए एटम्स का वेट क्या होगा, फिफ्टीन अपॉन में एम इंटू एन ए, यही होगा।
फिफ्टीन अपॉन में एम इंटू एन ए। ये क्या हो गया, इस एक्स वाले एलिमेंट का एटॉमिक वेट है, atomic weight of, atomic weight of X, ये एक्स का एटॉमिक वेट हो गया। अब एम की वैल्यू हमने वहाँ से निकाल रखी है, निकाल लेते हैं एम की वैल्यू जरा भाई। ये क्या आ जाएगा, एम की वैल्यू फोर इधर ले जाते हैं तो three by eight into N A atoms. M की वैल्यू हम जरा पुट कर देते हैं इधर, ठीक है। तो फिफ्टीन अपॉन में, फिफ्टीन अपॉन में थ्री बाई एट, तो एट तो ऊपर चला जाएगा, ये आ गया एट है, ठीक है। और एन ए नीचे ही रहेगा और इधर भी एन ए है भाई मेरा, तो एन ए से एन ए हो गया कैंसिल। अब जरा इसे सॉल्व करो, फिफ्टीन को एट से मल्टीप्लाई करो और उसे तीन से डिवाइड कर दो, ठीक है। तो देखो कितना आ रहा है, बताओ कितना आएगा भाई। पाँच से मल्टीप्लाई करोगे तो ये कितना हो गया आपका, चालीस जीरो चार, तो ये हो जाएगा एक सौ बीस डिवाइडेड बाय तीन, ठीक है। यानी कि ये कितना आ गया, चालीस आ गया, कितना आ गया, चालीस, ठीक है। तो इसका एटॉमिक वेट जो है एक्स का वो कितना आ रहा है, चालीस आ रहा है। तो इसका मतलब कौन सा ऑप्शन सही है, बी वाला ऑप्शन सही है। समझ में आ गई बात है, ठीक है ना। तो ये इसका बी ऑप्शन सही है। कोई दिक्कत किसी को इसमें? चलो ले लो इसका स्क्रीनशॉट। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चौथा क्वेश्चन देखो, फोर्थ। A compound contains seven carbon atoms, two oxygen atoms and nine point nine six into ten की power minus twenty four gram of other element. The molecular mass of the compound is, बताओ क्या होगा। तो देखो बहुत ही सिंपल है, करते हैं। एक कंपाउंड है जिसमें कार्बन के सात एटम्स हैं, ठीक है ना, कार्बन के सात एटम्स हैं, ऑक्सीजन के दो एटम्स हैं और दूसरे एलिमेंट का मास आपको ग्राम में दे रखा है। तो अगर आपको मोलिकुलर मास कैलकुलेट करना है तो आप सभी एलिमेंट्स के एटॉमिक मास को क्या करते हो, ऐड करते हो, यही करते हो, ठीक है ना। तो अगर आपने यू में लिख दिया तो उसके एक मॉलिक्यूल का मास हो गया, ग्राम में लिख दिया उसी, उसी नंबर को ग्राम में लिख दिया तो उसके एक मोल का मास हो गया, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें आपको मालूम है, ठीक है। तो देखो कार्बन के एक एटम का मास कितना होता है, ट्वेल्व यू होता है, ट्वेल्व यू। तो मैं इसका मोलिकुलर मास निकाल लेता हूँ। मोलिकुलर मास तो कार्बन के एक एटम का मास कितना होता है? ट्वेल्व यू होता है। अभी ये यू में चल रहा है, प्लस मैं यू में ही निकाल रहा हूँ, ठीक है ना, क्योंकि जो नंबर आएगा यू के साथ है, जो नंबर, ठीक है ना, यू का जो कोफिशिएंट होगा, जो नंबर होगा, उसी नंबर को अगर आप ग्राम में लिख दोगे तो वो उसका मोलर मास हो जाएगा। सिंपल सी बात है, ये तो करके बता चुका हूँ एग्जाम्पल सारे, ठीक है ना। ऑक्सीजन के एक एटम का मास कितना होता है? ऑक्सीजन के एक एटम का मास कितना है? सिक्सटीन। तो ये हो गया टू इंटू सिक्सटीन प्लस, लेकिन ये वाली जो वैल्यू है, अदर एलिमेंट्स जो हैं उसका मास आपको ग्राम में दे रखा है, और ये मैंने किसमें लिखा है? यू में, तो इसका मतलब है कि इसको आपको यू में चेंज करना पड़ेगा, ठीक है ना। अब यू को ग्राम में कैसे चेंज करते हैं? तो देखो वन यू जो होता है वह वन अपॉन में एन ए grams के बराबर होता है। इसका मतलब है कि अगर आपको ग्राम को यू में चेंज करना है तो एन ए से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, तो ये रिलेशन होता है, समझ गए। तो ये यू में चेंज हो जाएगा, तो करो। अब एन ए की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है, जो वैल्यू क्वेश्चन में गिवन होगी वही आपको यूज करनी है। सिक्स पॉइंट जीरो टू टू वो मत यूज करना, ठीक है। तो ये हो जाएगा nine point nine six into ten की power minus twenty four into six into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। अब आप इसे सॉल्व कर लो तो ये आ जाएगा एक सौ बाईस के करीब है, एक सौ बाईस यू, ठीक है। मतलब इसके एक मॉलिक्यूल का मास कितना आ रहा है? एक सौ बाईस यू आ रहा है। अगर आप इसी एक सौ बाईस को ग्राम में लिख देते हो तो ये इसके एक मोल का मास हो जाएगा, मतलब जो भी कंपाउंड होगा उसके एक मोल का मास एक सौ बाईस ग्राम होगा, ठीक है। कोई दिक्कत किसी को इसमें? तो कौन सा ऑप्शन सही है? पहला वाला ऑप्शन सही है। ले लो इसका स्क्रीनशॉट ले लो। <clears throat> चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। पांचवा क्वेश्चन देखो जरा। A mixture of, a mixture of two into ten की power eleven molecules of P and three into ten की power twenty one molecules of Q. इसका वेट हमें दे रखा है zero point six gram. If the molecular mass of P forty five दे रखा है, तो बताओ क्यू का मॉलिक्यूलर मास कितना होगा? क्यू का मॉलिक्यूलर मास कितना होगा? कोई दिक्कत नहीं है। देखो नंबर ऑफ moles particles के टर्म्स में कैसे निकालते हैं? Given particle divided by Avogadro's number, ऐसे ही निकालते हैं हम। तो दोनों के मॉलिक्यूल्स दे रखे हैं, नंबर ऑफ moles निकाल लो। तो पी के नंबर ऑफ moles क्या हो जाएंगे? तो टू इंटू टेन की power eleven divided by Avogadro number. Avogadro number की वैल्यू इन्होंने क्वेश्चन में गिवन दे रखी है सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी थ्री, आप वही वाली यूज करोगे तो ये आ जाएगा आपका। ये सॉरी ये इलेवन नहीं है, यहाँ पर ये, ये गलती हो गई, ये ट्वेंटी वन है, ये ट्वेंटी वन है।
ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या है, ट्वेंटी थ्री। आप इसे काटो इसे तो ये तीन हो जाएगा और यहाँ पे दो जीरो बच जाएंगे। तो पी के नंबर ऑफ moles क्या आ गया आपके, वन अपॉन में टू इंटू टेन की पावर टू, मतलब हंड्रेड। तो ये आपका हो गया। तो पी के नंबर ऑफ moles ये हैं। ऐसे क्यू के नंबर ऑफ moles निकाल लो, तो number of moles of Q is equal to given particles divided by Avogadro's number six into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। तो इसे सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा, वन अपॉन में टू इंटू हंड्रेड, यानी कि टू की टेन की पावर में टू। तो दोनों के नंबर ऑफ moles हमने निकाल लिए हैं, ठीक है ना, दोनों के नंबर ऑफ moles हमने निकाल लिए हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखो मैं नंबर ऑफ moles का एक और फॉर्मूला यूज करता हूँ, क्योंकि हमें दोनों का वेट कलेक्टिवली दे रखा है, दोनों का वेट हमें कलेक्टिवली दे रखा है। क्योंकि देखो दोनों के नंबर ऑफ moles को अगर आप ऐड करोगे, मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना, number of moles of P plus में number of moles of Q is equal to number of moles of the mixture, number of moles of the mixture, मैं ऐसे लिख सकता हूँ भाई। टोटल नंबर ऑफ moles इसके बराबर ही तो होंगे, इस मिक्सचर के अंदर पी एंड क्यू है, दोनों के नंबर ऑफ moles को ऐड करोगे तो मिक्सचर के नंबर ऑफ moles के ही बराबर होगा, ठीक है। या फिर आप मास में भी लिख सकते हो, इसके मास को ऐड करोगे प्लस इस, मतलब इसका, इसका मास प्लस इसका mass is equal to total mass है, ऐसे लिख सकते हो, जैसे मर्जी लिखना चाहो वैसे लिख दो, ठीक है। तो कर लेते जरा। तो यहाँ पर देखो इस पी का आपको मोलिकुलर मास दे रखा है, ठीक है, चलो कोई दिक्कत नहीं है, चलो करते हैं। देखो इधर, तो यहाँ से मैं क्या करता हूँ, इसका वेट निकाल लेता हूँ। तो नंबर ऑफ moles का फॉर्मूला लगा लेते हैं फिर से, number of moles is equal to given weight divided by इसका मोलर मास है। तो इसका पी का वेट क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ moles इंटू इसका molar mass. Number of moles कितने हैं, वन अपॉन में टू इंटू टेन की पावर टू इंटू, और पी का मोलिकुलर मास आपको फोर्टी फाइव दे रखा है, फोर्टी फाइव है, फोर्टी फाइव है। तो यहाँ पे पी का वेट आ गया। ऐसे ही फिर क्यू का वेट निकालो, क्यू का वेट निकालो, अभी इसको मैं रब कर रहा हूँ, बता रहा हूँ, ठीक है। क्यू का वेट निकालो, तो क्यू का वेट क्या आ जाएगा, नंबर ऑफ moles वन अपॉन में टू इंटू टेन की पावर टू, और इसका मोलर मास, इसका मोलर मास तो हमें पूछा ही है, वही निकालना है, मान लो ए है या एक्स है, जो मर्जी मान लो। तो दोनों का वेट मैंने निकाल लिया। अब दोनों के वेट को ऐड करूंगा, वेट ऑफ पी प्लस में वेट ऑफ क्यू, वो किसके वेट के बराबर आएगा, मिक्सचर के वेट के बराबर आएगा। मिक्सचर का वेट दे रखा है, तो पी का वेट कितना है, वन अपॉन में टू इंटू टेन की पावर टू इंटू फोर्टी फाइव है, और क्यू का वेट कितना दे रखा है, वन अपॉन में टू इंटू टेन की पावर में two into X is equal to mixture का वेट है जीरो पॉइंट सिक्स है, ये आपका है, समझ गए।
कोई दिक्कत किसी को इसमें? अब इसे सॉल्व करते हैं, पहले एलसीएम ले लेते हैं। एक मिनट रुक जाओ जरा, एक जगह तो यहाँ पे थ्री आएगा, ये थ्री आएगा, थ्री ना, तो इसे थ्री लिखेंगे, थ्री आएगा, थ्री आ गया, ठीक है। अब जरा एलसीएम ले लो एक बार, एलसीएम ले लो। तो एलसीएम लोगे तो क्या आएगा, तो सिक्स इंटू टेन की पावर टू, तो यहाँ पे दो से मल्टीप्लाई मतलब नब्बे प्लस में ये तो एक्स ही रहेगा, is equal to zero point six है। अब इसे सॉल्व करो जरा, तो नाइन्टी प्लस में एक्स, तो ये हो गया थ्री पॉइंट सिक्स, तो थ्री पॉइंट सिक्स इंटू हंड्रेड, ठीक है। तो ninety plus x is equal to ये कितना हो जाएगा थ्री सिक्सटी, ठीक है, थ्री सिक्सटी। तो नाइन्टी उठा के इधर ले आओ, तो x is equal to, x is equal to, एक मिनट रुको जरा भाई, x is equal to यहाँ पर एक मिनट, एक मिनट, मल्टीप्लाई किसमें होगी इसमें, तो ये छः हो गया दो, अच्छा तीन से इसमें भी मल्टीप्लाई होगी भाई, यहाँ पे थ्री एक्स आएगा, थ्री एक्स से तीन से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, थ्री एक्स से, ठीक है ना, थ्री एक्स, थ्री एक्स से तीन से मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है। अब करो जरा, तो three x is equal to three sixty minus में नाइन्टी, तो थ्री एक्स इज इक्वल टू कितना आ जाएगा two seventy. X is equal to कितना आ गया, एक्स इज इक्वल टू कितना आ गया नाइन्टी, समझ गए। तो इसका मतलब है कि क्यू का मोलिकुलर मास क्या होगा, नाइन्टी होगा, तो सी ऑप्शन हमारा सही है, ठीक है। सबको समझ में आ गया? तो इजी क्वेश्चन है, नोट कर लो। चलिए सबने, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जरा क्या कहता है। The atomic masses of two elements P and Q, दो एलिमेंट्स हैं P and Q जिनका एटॉमिक मास आपको दे रखा है P and Q, इसका एटॉमिक मास ट्वेंटी है और इसका फोर्टी है। कहता है एक gram of P contains B atoms, मतलब P का जब आप एक ग्राम लेते हो तो उसमें B एटम्स होते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है भाई। एटॉमिक मास में तो मुझे पता ही होता है ट्वेंटी ग्राम अगर होगा तो इसमें एन ए एटम्स होंगे, P की बात कर रहा हूँ, ट्वेंटी ग्राम्स अगर लोगे तो एन ए एटम्स होंगे, ठीक है। तो एक ग्राम के लिए कर लो, तो ये क्या हो जाएगा एन ए अपॉन में ट्वेंटी। अब कितना ग्राम दे रखा है, एक ग्राम दे रखा है, तो एक ग्राम के लिए ये बी एटम्स हैं, तो एक ग्राम के लिए निकाल लो, तो ए इंटू एन ए अपॉन में ट्वेंटी, तो इतने एटम्स होंगे। और एक ग्राम के लिए हमें एटम्स दे रखे थे बी एटम्स, तो ये किसके बराबर हो जाएगा, बी के बराबर हो जाएगा। तो ये बी की वैल्यू हो गई, ठीक है। आप चाहो तो यहाँ से ए में भी चेंज कर सकते हो, तो ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, ट्वेंटी इधर मल्टीप्लाई होगा, ट्वेंटी बी, ट्वेंटी बी, ए क्या हो जाएगा, ट्वेंटी बी अपॉन में एन ए, ठीक है। तो यहाँ से आपकी ए की वैल्यू निकल गई। अब आगे देखो क्या कहता है, then how many atoms are present in two A gram of Q. Q के टू ए ग्राम में कितने एटम्स उसके प्रेजेंट होंगे, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप क्यू से स्टार्ट करते हैं। तो क्यू का एटॉमिक मास फोर्टी ग्राम दे रखा है, जो कि उसका मोलर मास है। एटॉमिक मास क्या है, मतलब मोलर मास ही फोर्टी ग्राम ले रहा हूँ तो मोलर मास ही तो बोलूंगा, ठीक है। तो क्यू का मोलर मास क्या है, फोर्टी ग्राम है। तो ये एन ए एटम्स का वेट होता है, एन ए एटम्स, क्यू के एन ए एटम्स का वेट होगा, ठीक है। तो एक ग्राम का निकाल लो जरा, एन ए अपॉन में फोर्टी, ये आ जाएगा। कितने ग्राम का पूछ रहा है वो, टू ए ग्राम में बताओ कितने एटम्स होंगे, तो टू ए ग्राम में लगा लो। तो टू ए ग्राम का क्या हो जाएगा, जब एक ग्राम का पता है तो कितने भी ग्राम का निकाल सकते हो, तो पुट कर दो, इतने आपके एटम्स आ जाएंगे। अब इसे सॉल्व करते हैं तो ए की वैल्यू पुट कर लेते हैं यहाँ से, तो ये क्या हो जाएगा, two into twenty into B, ठीक है, ये हो गया। और ये एन ए है, ये पहले से अपॉन में यहाँ पे ये एन ए और ये नीचे फोर्टी, एन ए से एन ए हो गया कैंसिल, ठीक है, और ये फोर्टी से फोर्टी हो गया कैंसिल, तो ये कितना आ गया, बी आ गया। बात समझ रहे हो? तो इसका मतलब है क्यू के टू ए ग्राम के अंदर उसके कितने एटम्स होंगे, बी एटम्स होंगे। समझा की बात है, ठीक है। तो बी एटम्स, तो कौन सा ऑप्शन सही है, बी वाला ऑप्शन सही है। क्लियर है सबको? चलो नोट कर लो इसे, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जरा, अगला क्वेश्चन क्या है, the vapour density of a mixture containing NO2 and N2O4 is 27.6 है। आपको इसकी वेपर डेंसिटी दे रखी है। The mole fraction of N2O4 in the mixture is है, आपको मोल फ्रैक्शन पूछ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। सॉल्यूशन, N2O4 मान लो इसका मोल फ्रैक्शन क्या है, एक्स, यही ले लेते हैं क्योंकि फ्रैक्शन कभी भी वन से ज्यादा नहीं होता, तो दूसरे वाले का फ्रैक्शन क्या हो जाएगा, दूसरे वाले का फ्रैक्शन क्या हो जाएगा, वन माइनस इसका N2O4।
ठीक है, क्योंकि दोनों के फ्रैक्शन का सम कितना होता है, वन होता है। जब आपने एक का एक्स मान लिया तो दूसरे का क्या होगा, वन माइनस एक्स हो जाएगा। तो हमने ये लिख लिया है, ठीक है, चाहे आप ये लगाओ ना लगाओ कोई दिक्कत नहीं है। वेपर डेंसिटी दे रखी है आपको इस मिक्सचर की, तो वेपर डेंसिटी का ही फॉर्मूला आपको लगाना पड़ेगा। तो vapour density is equal to क्या होता है, मोलर मास अपॉन में, क्योंकि यहाँ पर आप, क्योंकि आपको मालूम है कि जब भी हम वेपर डेंसिटी निकालते हैं किसी गैस की तो उसे कंपेयर करते हैं, ठीक है, किससे कंपेयर करते हैं, हाइड्रोजन गैस से कंपेयर करते हैं। हाइड्रोजन गैस की डेंसिटी से कंपेयर करके हम दूसरे गैस की डेंसिटी को कैलकुलेट करते हैं। तो ये भी क्या है, रिलेटिव है, नंबर ही होगा। तो यहाँ पे और कोई रेफरेंस तो दे नहीं रखा कि हाँ भाई ऑक्सीजन गैस से कंपेयर कर रहे हो या ओजोन से कंपेयर कर रहे हो, किससे कंपेयर कर रहे हो, तो वो चेंज कर सकता है। लेकिन जब उसने क्वेश्चन में नहीं दिया तो आप हाइड्रोजन से ही मान के चलोगे। और हाइड्रोजन का मोलर मास कितना होता है, दो होता है। और याद रखना जब भी हम वेपर डेंसिटी या जब भी आपको कोई रिलेटिव डेंसिटी दे रखी है तो वहां पे सेम वॉल्यूम रखा जाता है, ठीक है ना, सेम वॉल्यूम। तो इसीलिए कंडीशन लगती है at the same temperature and pressure, क्योंकि अगर कंडीशन सेम नहीं होगी, टेम्परेचर प्रेशर सेम नहीं होगा तो वॉल्यूम उसका सेम नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो ये क्या है, वेपर डेंसिटी क्या होता है, वेट का ही रेशियो होता है। तो उस गैस के जितने वॉल्यूम का आप वेट लिख रहे हो उतने ही वॉल्यूम का हम क्या करते हैं, हाइड्रोजन जो हमारा रेफरेंस होता है जिसके कंपैरिजन में हम निकाल रहे हैं, तो उतने ही वॉल्यूम का उसका भी वेट लिखा जाता है। तो अगर मैं दोनों के एक एक मोल का वेट लिख रहा हूँ तो मोलर मास होगा, तो मोलर मास अपॉन में टू हाइड्रोजन का। तो आपको इसकी वेपर डेंसिटी दे रखी है, तो इस मिक्सचर का हम क्या निकाल लेते हैं, मोलर मास निकाल लेते हैं। तो आ जाएगा मोलर मास, तो molar mass is equal to क्या हो जाएगा, टू इंटू वेपर डेंसिटी, तो ट्वेंटी सेवन पॉइंट सिक्स है, तो ये कितना हो जाएगा, बारह, ये फोर्टीन और ये फाइव है, ठीक है ना, तो चार और पाँच है, ठीक है। तो ये कितना हो गया, फिफ्टी फाइव पॉइंट टू ग्राम हो गया। तो ये इसका मोलर मास हो गया, ठीक है। अब आपको देखो मैंने एवरेज मोलर मास का एक फॉर्मूला लिखवाया था, ये जो आपने मोलर मास निकाला ये मिक्सचर का निकाला, तो इसलिए ये एवरेज है। तो एवरेज मोलर मास क्या होता है, मोल फ्रैक्शन की टर्म्स में, मोल फ्रैक्शन पहले वाले का इंटू मोलर मास पहले वाले का प्लस में दूसरे वाले का मोल फ्रैक्शन इंटू उसका मोलर मास, ठीक है, रख लो। तो ये क्या है, fifty five point two is equal to पहले वाले का मोल फ्रैक्शन कितना है, मैंने एक्स माना है एन टू ओ फोर, और उसका मोलर मास क्या है, एन टू ओ फोर का मोलर मास क्या होगा, निकालो, कैसे निकालोगे, सभी क्या एटॉमिक मास को ऐड कर दोगे तो ये क्या हो जाएगा अट्ठाईस और प्लस में सिक्सटी फोर, तो आठ और चार कितने होते हैं बारह, ठीक है, आठ छः और दो आठ हो गया, आठ और एक है कितने हो गए नौ, तो नाइन्टी टू इसका मोलर मास है, नाइन्टी टू इसका मोलर मास प्लस इसका मोल फ्रैक्शन कितना है, क्योंकि दोनों के मोल फ्रैक्शन का सम वन है, तो जब इसका मोल फ्रैक्शन आपने ये लिखा है तो दूसरे क्या हो जाएगा, वन माइनस ये हो जाएगा, तो ये हो जाएगा one minus mole fraction of N two O four और, और NO2 का, NO2 का मोलर मास कितना होगा, ये हो जाएगा 14 और प्लस में 32 है, तो ये हो गया 6 और 4, कितना हो गया 46 है, ठीक है, कितना हो गया 46 है इंटू 46 है। कोई दिक्कत किसी को इसमें? समझ आ गया? तो यहां से आपका ये मोल फ्रैक्शन आ जाएगा, समझ गए? मोल फ्रैक्शन आपका यहां से निकल आएगा, आप निकाल लेना। तो मोल फ्रैक्शन आएगा इसका एन टू ओ फोर का मोल फ्रैक्शन आ जाएगा 0.2, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन सही है? बी ऑप्शन सही है। सबको समझ आ गया? नोट डाउन कर लो इसको। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखो आगे क्या कहता है, the average molecular weight of a mixture of a gas containing nitrogen and carbon dioxide is 36 है। आपको एवरेज मॉलिक्यूलर वेट दे रखा है, किसका? मिक्सचर का। इस मिक्सचर में कौन कौन है? नाइट्रोजन गैस है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस है। नाइट्रोजन गैस मतलब एन टू गैस है। The mixture contain 280 gram of nitrogen, therefore the amount of CO2 present in the mixture. फिर से एवरेज मॉलिक्यूलर मास का फॉर्मूला है, एवरेज मॉलिक्यूलर मास है। तो देखो एवरेज मॉलिक्यूलर वेट आपको दे रखा है क्वेश्चन में 36 है। क्या होता है? टोटल मास अपॉन में टोटल moles, यानी कि N one into molar mass plus में एन टू इंटू दूसरे वाले का मोलर मास अपॉन में टोटल moles. यहीं से तो आपका मोल फ्रैक्शन में भी बना था, जब स्प्लिट करोगे तो मोल फ्रैक्शन में भी आ जाएगा। तो आपको एवरेज मॉलिक्यूलर वेट दे रखा है 36 है, इज इक्वल टू, ठीक है, अमाउंट दे रखा है यहाँ पर, द mixture contain 280 gram of nitrogen, nitrogen का कितना है? 280 ग्राम है, ठीक है। चलो तो नंबर ऑफ moles क्या हो जाएगा इसका, 280 डिवाइडेड बाय उसका नाइट्रोजन का मोलर मास कितना होता है, कितना भाई नाइट्रोजन यहाँ पे गैस है, एन टू है, तो ये कितना हो जाएगा 28 है, ये इसका मोलर मास है, तो 28 है। एक मिनट रुक जाओ, अपॉन में, हाँ अपॉन में ही तो आएगा, कितना आ जाएगा? नंबर ऑफ moles कैसे निकालोगे? गिवन मास डिवाइडेड बाय इसका मोलर मास है, तो 28 है, और इसका मोलर मास क्या है? 28 है, ये तो ऐसे कैंसिल हो गया, प्लस है, ठीक है। दूसरे वाले का देखो जरा, दूसरे वाले का नंबर ऑफ moles, तो गिवन मास डिवाइडेड बाय उसका मोलर मास, कार्बन डाइऑक्साइड का मोलर मास कितना होता है 44, और यहाँ पे 44, ये फिर कैंसिल, अपॉन में टोटल moles, अपॉन में टोटल moles, तो ये क्या हो जाएगा 280 डिवाइडेड बाय 28 प्लस एन टू डब्ल्यू अपॉन में 44, ठीक है। तो ये हो गया, इधर इसको कर लेते जरा, आगे इसको उधर ले आते हैं।
तो थर्टी सिक्स टू एटी अपॉन में ट्वेंटी एट प्लस में डब्लू अपॉन में फोर्टी फोर, ये आ गया आपका, ठीक है, is equal to two eighty plus में डब्लू, फॉर्मूला वही लगाया मैंने, ठीक है। इसको काटूंगा तो ये कितना हो जाएगा दस, तो थ्री सिक्स जीरो प्लस में थर्टी सिक्स अपॉन में forty four into W is equal to two eighty plus में डब्लू, ठीक है। डब्लू वाले को उठा के इधर ले जाओ, तो ये क्या हो जाएगा थ्री सिक्सटी, थ्री सिक्सटी माइनस में two eighty is equal to W minus में थर्टी सिक्स अपॉन में फोर्टी फोर इंटू डब्लू, समझ गए, ये आ जाएगा आपका। फिर आप इसे सॉल्व करो जरा, तो ये कितना हो जाएगा जीरो, सोलह में से आठ जाएगा तो फिर आठ ही आएगा, अस्सी, ठीक है, तो अस्सी हो गया इधर। इसको सॉल्व करो जरा, ये क्या हो जाएगा आपका फोर्टी फोर डब्लू माइनस में थर्टी सिक्स डब्लू अपॉन में फोर्टी फोर, तो eighty is equal to forty four, ये डब्लू लिखा हुआ है भाई, ठीक है, हाँ ये डब्लू है, तो फोर्टी फोर डब्लू में से थर्टी सिक्स डब्लू आपको माइनस करना है, तो ये कितना हो जाएगा आपका चार और चार आठ, आठ हो जाएगा, एट डब्लू अपॉन में फोर्टी फोर, तो डब्लू इज इक्वल टू क्या हो जाएगा एट्टी इंटू फोर्टी फोर अपॉन में एट है, इससे काटूंगा तो ये दस, तो डब्लू इज इक्वल टू कितना आ गया फोर फोर जीरो, ठीक है, बात समझ रहे हो, फोर फोर जीरो ग्राम, ठीक है, सबको समझ आ गया। तो यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड का अमाउंट कितना प्रेजेंट है, फोर फोर जीरो ग्राम प्रेजेंट है। तो कौन सा ऑप्शन सही है, पहले वाला ऑप्शन सही है आपका। कर लो इसे जरा नोट डाउन कर लो, कर लो इसे, कर लिया सबने। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। देखो जरा, एक गैसियस मिक्सचर कंटेन्स 40% H2, 60% HE by volume. By volume का मतलब मोल फ्रैक्शन ही होता है, याद रखना। बाय वॉल्यूम का मतलब क्या होता है, मोल फ्रैक्शन होता है। तो आपको हाइड्रोजन गैस का मोल फ्रैक्शन कितना दे रखा है, कितना दे रखा है, 0.4 दे रखा है। तो हीलियम का मोल फ्रैक्शन कितना है, 0.6 है। दोनों के मोल फ्रैक्शन का सम करोगे तो वन ही आएगा। तो बाय वॉल्यूम हमेशा रखना क्या होता है आपका मोल फ्रैक्शन होता है, ठीक है। तो what is the total number of moles of gases present in 10 gram of such mixture. आपको इस मिक्सचर के 10 ग्राम में बताना है कि कितने टोटल नंबर ऑफ moles होंगे, ठीक है, कितने टोटल नंबर ऑफ moles होंगे। कोई दिक्कत नहीं है, कर लेते हैं भाई।
सबसे पहले तो इसका एवरेज मोलर मास निकाल लो। Average molar mass mole fraction में दे रखा है तो मोल फ्रैक्शन पहले वाले का इंटू मोल फ्रैक्शन प्लस में ये आएगा। निकालो मोल फ्रैक्शन कितना है पहले वाले का? 0.4 और मोलर मास कितना है? दो प्लस इसका मोल फ्रैक्शन 0.6 और हीलियम का कितना होता है मोलर मास? कितना होता है? फोर फोर तो ये कितना हो जाएगा? 0.8 प्लस ये कितना हो जाएगा? 2.4। तो आप इसे ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा? ये 3.2 आ जाएगा, ठीक है ना, 3.2 आ गया। तो इसका जो एवरेज मोलर मास है, जो इसका एवरेज मोलर मास है वो कितना आ रहा है? 3.2 आ रहा है, ठीक है। अब इसी, इसी मिक्सचर का आपको क्या दे रखा है? मास गिवन दे रखा है, तो नंबर ऑफ moles पूछ रहा है। अब मिक्सचर के लिए आप नंबर ऑफ moles का फॉर्मूला लगाओ, तो number of moles is equal to given mass divided by इसका मोलर मास। अब ये मिक्सचर के लिए है, तो गिवन मास कितना? 10 ग्राम, और इसका मोलर मास कितना दे रखा है? 3.2 ग्राम। आप इसे आप सॉल्व करो तो सॉल्व करने पे कितना आ जाएगा? 3.125 है, इतने moles होंगे। समझ गए? तो कौन सा ऑप्शन सही है? डी ऑप्शन सही है। कोई दिक्कत किसी को इसमें? कर लो, नोट कर लो। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखो जरा। The volume of 1 mole of water at 273 Kelvin is 18 ml। आपको वाटर के एक मोल का वॉल्यूम दे रखा है एट 273 केल्विन पे इज 18 ml दे रखा है, ठीक है ना। पर यहाँ पे टेम्परेचर 273 केल्विन नहीं होगा, यहाँ पे 277 दे रखा होगा। चलो छोड़ो, उसे टेम्परेचर देख लेंगे बाद में, उससे हमें कोई मतलब भी नहीं है टेम्परेचर से। तो वाटर के एक मोल का वॉल्यूम आपको कितना दे रखा है? 18 ml दे रखा है, और इसका 1 ml of water, 1 ml of water contains 20 drops. मतलब अगर वाटर का एक ml लेते हो तो उसमें उसके कितने ड्रॉप्स होते हैं? 20 ड्रॉप्स होते हैं। तो बताओ एक ड्रॉप के अंदर वाटर के कितने मॉलिक्यूल्स होंगे? सबको क्वेश्चन समझ में आया? आपको एक ड्रॉप में बताना है कि कितने उसके मॉलिक्यूल्स होंगे। अब देखो वाटर का आपको एक मोल का वॉल्यूम दे रखा है, एक मोल का वॉल्यूम 18 ml, ठीक है। अब याद रखना प्योर वाटर की डेंसिटी कितनी होती है? 1 ग्राम पर ml। जब डेंसिटी 1 है, डेंसिटी क्या होता है? मास अपॉन वॉल्यूम, तो डेंसिटी 1 है, इसका मतलब मास और वॉल्यूम दोनों क्या हो गए? सेम हो गए। तो वॉल्यूम आपको जो 18 ml दे रखा है वो उसका क्या है? मास ही है 18 ग्राम। और वाटर का ये क्या है? मोलर मास है। वाटर का क्या है? ये मोलर मास है। आप समझ रहे हो? तो वो मैं कह सकता हूं कि इसके 18 ml या 18 ग्राम के अंदर आपके कितने मॉलिक्यूल्स होंगे? एवोगैड्रोस, क्योंकि ये एक मोल का ही मास है, एक मोल का मास और एक मोल में एवोगैड्रोस नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होते हैं, ठीक है। तो 18 ml में, 18 ml में इसके कितने मॉलिक्यूल्स हैं? एन ए मॉलिक्यूल्स हैं।
एन ए मॉलिक्यूल्स हैं। तो एक एम एल में बताओ कितने होंगे, एन ए अपॉन में 18, ठीक है ना। तो आपने एक एम एल में बता दिया कि इतने मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है ना। एक एम एल में कितने मॉलिक्यूल्स हैं, इतने मॉलिक्यूल्स हैं। अब उसने क्या बोला आगे कि अगर वाटर का एक एम एल लेते हो तो उसमें 20 ड्रॉप्स होती हैं, तो इसका मतलब है कि इतने मॉलिक्यूल्स में, ये जो इतने मॉलिक्यूल्स हैं ये 20 ड्रॉप में प्रेजेंट है। तो 20 ड्रॉप्स, 20 ड्रॉप्स में कितने मॉलिक्यूल्स, एन ए अपॉन में 18 मॉलिक्यूल्स, इतने मॉलिक्यूल्स हैं। समझ रहे हो? उसने क्वेश्चन में गिवन दे रखा है, ये बोल रखा है कि वाटर के एक एम एल में भी उसके 20 ड्रॉप्स हैं, तो हमने एक एम एल में मॉलिक्यूल्स निकाल दिए इतने, तो मैं कह सकता हूं कि 20 ड्रॉप के अंदर इतने वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं। अब बताओ कि एक ड्रॉप में कितने मॉलिक्यूल्स होंगे, तो एक का निकाल लो, तो एन ए अपॉन में 18 इंटू 20, तो इतने मॉलिक्यूल्स होंगे। समझ गए मेरी बात है, ठीक है ना। अब आप इसे सॉल्व करो, तो सॉल्व करने पे देखो क्या आ रहा है, ये शायद 1.67 इंटू टेन की पावर 21 के करीब आता है, ठीक है। तो ये आ जाएगा 1.67 इंटू टेन की पावर 21 के करीब आता है, इतने मॉलिक्यूल्स होंगे। तो वाटर के एक ड्रॉप में आपको इतने मॉलिक्यूल्स मिलेंगे। तो कौन सा ऑप्शन सही है, बी ऑप्शन सही है, ठीक है। कर लो, नोट कर लो, कर लिया सबने। चलो अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन भी देखो बिल्कुल ऐसा ही है। The number of water molecules present in a drop of water, present in a drop of water, मतलब वाटर के एक ड्रॉप में बताओ कितने मॉलिक्यूल्स होंगे, उसका वॉल्यूम आपको दे रखा है। मैंने अभी बताया डेंसिटी 1 होती है, देखो यहाँ पे तो गिवन है, ठीक है ना। जितनी डेंसिटी उतना ही उसका क्या होगा, मास होगा, सॉरी जितना उसका वॉल्यूम होगा उतना ही क्या होगा, उसका मास होगा, क्योंकि डेंसिटी तो 1 होती है, तो मास और वॉल्यूम दोनों बराबर हो गए, ठीक है। अब आपके पास इतना ग्राम है, अब आपके पास क्या है, इतना ग्राम, ठीक है। और वाटर का मोलर मास क्या होता है, 18, तो नंबर ऑफ moles निकाल लो। यहाँ पे तो नंबर ऑफ moles निकालने पड़ेंगे आपको, number of moles N, given mass 0.0018 divided by 18, ठीक है, 18। तो डेसिमल अगर हटाता हूं तो इंटू क्या हो जाएगा, 10 की पावर माइनस फोर, तो 18 से 18 कैंसिल हो गया, तो नंबर ऑफ moles क्या आ गए, 10 की पावर माइनस फोर, इतने moles हो गए। आप समझ रहे हो? तो इतने एम एल के अंदर आपके moles कितने, 10 की पावर माइनस फोर moles हैं। अब देखो, अब मुझे पता है कि एक मोल में एक मोल में इसके एन ए मॉलिक्यूल्स होंगे। कितने मॉलिक्यूल्स होंगे? एन ए मॉलिक्यूल्स होंगे, ठीक है, एक मोल में। तो बताओ इतने moles में कितने होंगे, तो मल्टीप्लाई कर दो, तो टेन की power minus four into N A. अब एन ए की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है नहीं है, तो अब अपने अकॉर्डिंग ले लेंगे। तो six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री इंटू टेन की पावर माइनस फोर, तो ट्वेंटी थ्री में से फोर हटाओ तो six point zero two two into ten की पावर नाइनटीन, तो इतने मॉलिक्यूल्स हो जाएंगे आपके। बताओ कौन सा ऑप्शन सही है? पहला वाला ऑप्शन सही है, सबको समझ आ गया ये? तो ये हमने वाटर के एक ड्रॉप में नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स निकाल लिए इस वॉल्यूम के लिए। तो पहला वाला क्वेश्चन और ये वाला क्वेश्चन दोनों ठीक है ना, सेम ही है। समझ आ गई बात है? मतलब एक ही तरह, एक ही टाइप के क्वेश्चन हो गए। चलो नेक्स्ट करते हैं, नोट डाउन कर लो पहले, फिर नेक्स्ट करते हैं। हो गया? चलो आगे देखो जरा, ये अच्छा क्वेश्चन है। How many atoms do mercury vapour molecules consist of it. मतलब मरकरी जो मॉलिक्यूल है वो कितने एटम्स से मिलके बना हुआ है। If the density of mercury vapour relative to air, अब यहाँ पे देखो मरकरी की जो डेंसिटी है वो कंपेयर कर रहे हो किसके साथ, एयर की डेंसिटी के साथ कंपेयर कर रहा हूँ, एयर की डेंसिटी के साथ कंपेयर कर रहा हूँ। तो आपको <coughs> मरकरी की, मरकरी वेपर की डेंसिटी जो रिलेटिव डेंसिटी है वो दे रखी है कितनी, 6.92, मतलब एयर के कंपैरिजन में। अगर मैं मान लो कि एयर की डेंसिटी 1 ले लेता हूँ, अगर एयर की डेंसिटी 1 ले लेता हूँ तो इसका मतलब क्या हो गया कि मरकरी के जो वेपर्स हैं उसकी डेंसिटी उसके कंपैरिजन में 6.92 टाइम्स है। समझ गए ना, ठीक है ना। अगर आप एयर की डेंसिटी को 1 ले लोगे तो मरकरी वेपर की डेंसिटी जो होगी उसके कंपैरिजन में 6.92 टाइम्स होगा, यही है। और जब भी हम रिलेटिव निकालते हैं तो मैंने आपको बताया था वॉल्यूम सेम रखेंगे, यहाँ पर डेंसिटी कैसे वॉल्यूम क्या रखेंगे सेम, वेपर डेंसिटी में बताया था मैंने आपको, ठीक है। तो देखो इधर आपको एवरेज मास ऑफ एयर दे रखा है कितना, 29 ग्राम पर मोल। भाई एक मोल का मास मतलब उसका मोलर मास है, तो ये एयर का एवरेज, ये एयर का जो है मोलर मास है, एवरेज मोलर मास है, ठीक है। चलो करते हैं जरा, तो क्या लिखूंगा रिलेटिव डेंसिटी, तो 6.92 ये रिलेटिव नंबर दे रखा है आपका, क्या हो जाएगा क्योंकि दोनों का वॉल्यूम सेम रहेगा तो ऊपर आप क्या लिखोगे, मैंने बताया था ना weight of V litres of the gas upon में वेट ऑफ वही सेम वॉल्यूम, उसी वॉल्यूम का वेट किसके लिए जिससे कंपेयर कर रहे हो, ठीक है। तो मरकरी वेपर का, मरकरी वेपर का वेट लिखोगे किसके लिए, वी वॉल्यूम के लिए, और उतने ही वॉल्यूम के लिए आप क्या करोगे, एयर का वेट लिखोगे, एयर का वेट लिखोगे, समझ गए। लेकिन अगर मैं वही कर दूं वन मोल, वन वन मोल कर देता हूं, वन मोल इस तरीके से करता हूं, ठीक है, तो फिर तो वो मोलर मास ही आएगा, समझ रहे हो, मोलर मास है। तो ये क्या हो जाएगा आपका, चलो मास लिख देता हूँ, यहाँ पे मास आ गया इसका, ठीक है। और ये इसका मास कितना है, 29 ग्राम पर मोल है, तो 29। तो यहाँ से इसका मास कितना आ जाएगा, तो 6.92 इंटू 29, तो ये लगभग 200 के करीब ही आएगा, 200 पॉइंट ऐसी कुछ समथिंग आएगा, जीरो वन, ठीक है। अब बताना है आपको कि इसके एक मॉलिक्यूल में कितने एटम्स हैं। सिंपल है, देखो इधर एक मॉलिक्यूल में कितने एटम्स हैं, तो मरकरी का मोलर मास 20 ग्राम हो, तो सॉरी 200 ग्राम दे रखा है, मोलर मास 200 ग्राम। तो मोलर मास कैसे निकालते हैं, मोलर मास कैसे निकालते हैं भाई, उसके अंदर जितने भी आपके, उसमें आपके जितने भी एटम्स प्रेजेंट होंगे सबके एटम्स के एटॉमिक वेट को ऐड करोगे तो मोलर मास आ जाएगा। तो मान लो एटॉमिक मास कितना है, एटॉमिक मास आपका, एटॉमिक मास कितना है उसका 200, एटॉमिक मास कितना है 200, और नंबर ऑफ एटम्स क्या है उसके, नंबर ऑफ एटम्स मान लो कि एक्स है, नहीं मालूम ये तो निकालना ही है। तो इस तरीके से इसका, इस मॉलिक्यूल का क्या आ जाएगा, मोलर मास आ जाएगा। अब एक्स की वैल्यू निकाल लो, अब यहाँ से मोलर मास देखो मैंने ये तो निकाल ही लिया है, तो एक्स की वैल्यू यहाँ पे 1 ही तो आएगी। इसका मतलब है कि इस मरकरी वेपर के मॉलिक्यूल में मरकरी के एटम्स कितने हैं, एक ही तो है, एक ही तो है, सेम ही है, तो ए ऑप्शन सही है। कोई दिक्कत किसी को इसमें, कर लो नोट डाउन। चलो आगे बढ़ते हैं। ये वाला क्वेश्चन देखो जरा हेमोग्लोबिन का। Haemoglobin contains 0.25% iron by weight है, मतलब अगर हेमोग्लोबिन आप अगर 100 ग्राम ले रहे हो तो उस 100 ग्राम में आपका आयरन कितना है, 0.25% है, मतलब, सॉरी 0.25 ग्राम प्रेजेंट है। The molecular weight of haemoglobin is 89600, ये है। आपको क्या बताना है कि हेमोग्लोबिन के एक पर मॉलिक्यूल के लिए आयरन के कितने एटम्स होंगे। कोई दिक्कत नहीं है, चलो करते हैं। तो आयरन का यहाँ पे परसेंटेज दे रखा है बाय वेट है, तो अगर मैं हेमोग्लोबिन का 100 ग्राम लेता हूँ, 100 ग्राम, 100 ग्राम ऑफ हेमोग्लोबिन, तो उसमें आयरन का वेट कितना होगा, इतना वेट होगा, 0.25 ग्राम होगा। तो 1 ग्राम का बताओ कितना होगा, 0.25 डिवाइडेड बाय 100, ये आ जाएगा। जब उसका मोलर मास आप ले गए तब बताओ कि आपका आयरन का वेट कितना प्रेजेंट होगा, ठीक है ना, मोलर मास मोलिकुलर फॉर्मूला उसमें, ठीक है ना।
तो 0.25 अपॉन में 100 इंटू कितना, 89600। तो दो जीरो से दो जीरो काट दी। अब इसे सॉल्व कर लो, मल्टीप्लाई कर लो। बताओ मल्टीप्लाई करने पे कितना आ रही है। मल्टीप्लाई अगर मैं करता हूँ इसे तो अब, अब ये क्या आ जाएगा मल्टीप्लाई करने पे, एक मिनट भाई ज़रा कैलकुलेट कर लेते हैं। 896 इंटू 0.25 है, तो ये आ गया मेरा कितना, 224 आ गया, 224 आ गया भाई। ठीक है, यानी कि जब आप हीमोग्लोबिन का ये मोलर मास यूज करोगे तो इतने मोलर मास में आयरन कितना प्रेजेंट होगा, 2 ग्राम में 0.25 ग्राम प्रेजेंट है, तो इतने मोलर मास में कितना प्रेजेंट होगा, 224 ग्राम प्रेजेंट होगा। अब बताओ इस 224 ग्राम के अंदर आयरन के कितने एटम्स हैं, क्योंकि ये क्या है, पर मॉलिक्यूल के हिसाब से पूछ रहा है, पर मॉलिक्यूल, ये तो एक मॉलिक्यूल का है ना। अगर मैं यू में लगा देता हूं, यू में लगा देता हूं तो एक मॉलिक्यूल के लिए हो जाएगा, नंबर में तो कोई फर्क नहीं आएगा, ये तो पहले ही बता चुका हूं आपको, ठीक है ना। तो number of iron atoms, number of iron atoms वो क्या हो जाएगा भाई, अगर आपको नंबर निकालना होता है, नंबर अगर निकालना होता है तो कैसे नंबर निकालते हो, तो जितना भी टोटल है उसे ऊपर लिखा और एक से डिवाइड कर दिया, नंबर आ जाएगा आपका। इसी तरीके से निकालते हो ना, जैसे एक पेंसिल की कीमत कितनी है, पाँच रुपये है, पाँच रुपये है, तो आपके पास सौ रुपये है। अब बताओ सौ रुपये में कितनी पेंसिल खरीद के लाओगे भाई, सौ डिवाइडेड बाई पाँच ही तो करोगे तो बीस पेंसिल खरीद के लाओगे, ठीक है ना। तो उसी तरीके से तो आपके पास आयरन का जो टोटल वेट है एक मॉलिक्यूल के लिए टू ट्वेंटी फोर, दो सौ चौबीस ग्राम है, और ग्राम में लिखोगे तो वन मोल का हो जाएगा। यू में लगा दूंगा तो मैंने बोला ना नंबर में तो कोई फर्क ही नहीं आता है, तो आप यू में ही लिख लो क्योंकि एक मॉलिक्यूल के हिसाब से पूछ रहा है। तो दो सौ चौबीस है यू, तो आपको आयरन का एक एटम का वेट लिखना पड़ेगा, वो भी यू में, वो क्या है फिफ्टी सिक्स, ये दे, दे रखा है इसने फिफ्टी सिक्स यू, तो इसे काटो तो ये कितना हो जाएगा, चार से कट जाएगा, हाँ चार, ठीक है चार आ जाएगा। इसका मतलब इसके एक मॉलिक्यूल में कितने आयरन के एटम से चार एटम्स है, तो कौन सा ऑप्शन सही है, बी ऑप्शन सही है। सबको क्लियर है? चलो आगे करते हैं। नेक्स्ट फोर्टीन क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आपको यहाँ पे एक हेमोग्लोबिन सैंपल का वेट दे रखा है। On analysis was found to contain zero point three four percentage iron by weight, ठीक है। तो आपको यहाँ पर आयरन का परसेंटेज दे रखा है। अगर आप हेमोग्लोबिन का हंड्रेड ग्राम लेते हो तो उसके हंड्रेड ग्राम में आपका आयरन इतना प्रेजेंट होता है। अब यहाँ पर जो सैंपल का वेट दे रखा है ना, उससे कोई मतलब नहीं है आपको, कोई मतलब नहीं, वो चेंज भी कर लो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, समझ रहे हो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उससे कोई मतलब ही नहीं है।
ठीक है ना, बात समझ लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे आप सपोज करो कैल्शियम कार्बोनेट है, इस कैल्शियम कार्बोनेट के हंड्रेड, क्योंकि इसका मोलर मास कितना हंड्रेड ग्राम है, हंड्रेड ग्राम, ठीक है, तो इस हंड्रेड ग्राम में कैल्शियम कितना, चालीस ग्राम, तो चालीस परसेंटेज आएगा। कार्बन कितना है, बारह, तो बारह परसेंटेज, ऑक्सीजन कितना है, अड़तालीस परसेंटेज है। तो अगर मैं ये मास चेंज कर देता हूँ, अगर मैं ये मास चेंज कर देता हूँ, मान लो कि क्या लेना चाहते हो, डेढ़ सौ लेना चाहते हो, ले लो डेढ़ सौ। अब पता करो कि डेढ़ सौ में कैल्शियम कितना है, तो सौ ग्राम में, सौ ग्राम में कैल्शियम कितना है, चालीस ग्राम, तो एक ग्राम में कितना हो जाएगा, चालीस अपॉन में सौ। तो बताओ डेढ़ सौ में कितना होगा, निकाल लिया भाई डेढ़ सौ में, ये रहा डेढ़ सौ, डेढ़ सौ में इतना है। अब परसेंटेज निकालने के लिए क्या करूंगा, जितना ये प्रेजेंट है उसको ऊपर लिखूंगा और टोटल से डिवाइड कर दूंगा, तो डेढ़ सौ डेढ़ सौ तो कैंसिल हो गया, वही तो आएगा चालीस परसेंटेज है। तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो मैं वही कह रहा हूं आपको, ये वेट कुछ और भी दे देगा ना तब भी मेरे को उससे कोई मतलब नहीं है, कोई फर्क नहीं है, उसका यूज ही नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो आपको आयरन का वेट परसेंटेज बाय वेट दे रखा है, तो हंड्रेड ग्राम ऑफ हेमोग्लोबिन सैंपल के लिए, हेमोग्लोबिन सैंपल के लिए आपको आयरन का वेट कितना दे रखा है, जीरो पॉइंट थ्री फोर ग्राम दे रखा है, इतना दे रखा है, ठीक है, समझ गए, इतना है हमारे पास है। चलो अब आगे क्या कहता है, if each haemoglobin molecule has four Fe ions, तो what is the molecular mass of haemoglobin. मतलब हेमोग्लोबिन के एक मॉलिक्यूल के लिए आयरन के कितने एटम्स प्रेजेंट है, चार एटम्स प्रेजेंट हैं, चार एटम्स हैं। एक का छप्पन ग्राम होता है, ठीक है ना, एक का छप्पन ग्राम, तो चार के लिए कितना हो जाएगा, ये दो सौ चौबीस ग्राम इतना हो जाएगा। चार के लिए कितना, दो सौ चौबीस ग्राम। समझ गए मेरी बात है, ठीक है ना, एक मॉलिक्यूल के लिए। पर हम इसमें तो पढ़ते ही नहीं है, हम तो इसमें डील करते ही नहीं है, हम तो डील करते हैं मोल में। अब मोल में बात करते हैं, एक मॉलिक्यूल में चार एटम्स है ना, तो मैं ऐसे कहता हूं कि अगर हेमोग्लोबिन का एक मोल लूंगा तो उसमें आयरन कितने एटम्स होंगे, चार मोल ऑफ आयरन एटम्स होंगे। समझ बात है, क्योंकि एक मॉलिक्यूल में चार एटम्स हैं, तो अगर आप हेमोग्लोबिन का एक मोल लेते हो तो एक मोल में उसके कितने moles ऑफ एटम्स होंगे, चार moles ऑफ एटम्स होंगे, चार moles ऑफ एटम्स होंगे। बात समझ आ गई है, ठीक है ना, फोर moles ऑफ एटम्स होंगे, फोर moles। कोई दिक्कत किसी को इसमें? ठीक है, तो मेरे को अब पता चल गया four moles of, four moles of iron. Iron के एक मोल का मास कितना होता है, छप्पन ग्राम, तो चार moles के मास का कितना हो जाएगा, फोर moles का मास कितना हो जाएगा, दो सौ चौबीस ग्राम, दो सौ चौबीस ग्राम। तो इसका मतलब है कि दो सौ चौबीस ग्राम, दो सौ चौबीस ग्राम के लिए जब मैं सैंपल, हेमोग्लोबिन सैंपल का वेट निकालूंगा, वो उसका मोलर मास होगा, ठीक है, कर लो। तो zero point three four gram iron का वेट प्रेजेंट है हंड्रेड ग्राम ऑफ सैंपल में, हंड्रेड ग्राम ऑफ सैंपल में, तो एक ग्राम में निकाल लो, तो हंड्रेड अपॉन में जीरो पॉइंट थ्री फोर। आपको दो सौ चौबीस ग्राम में बताना है कि ठीक है ना कितना होगा, जितना भी दो सौ चौबीस ग्राम में आएगा वो हेमोग्लोबिन सैंपल का क्या होगा, मोलर मास होगा। कर लो सॉल्व, तो ये हो जाएगा हंड्रेड अपॉन में जीरो पॉइंट थ्री फोर इंटू दो सौ चौबीस है, ठीक है। सॉल्व करो, जब आप इसे सॉल्व करोगे तो ये कितना आ जाएगा, तो ये डबल जीरो दो दो चार दो zero divided by zero point three four, तो ये मेरा आ रहा है कितना, sixty five eight eight two point three five है, ये इसका मोलर मास आएगा। बात समझ आ रही है भाई? देखो एक मॉलिक्यूल में आयरन के चार एटम्स कहता है, लेकिन हम इसमें तो डील करते नहीं है, हम तो मोल में डील करते हैं। तो अगर आप हेमोग्लोबिन एक का एक मोल ले रहे हो तो उसमें आयरन कितने एटम्स होंगे, four moles of, four moles of iron atoms होंगे। अब इसके एक मोल का वेट क्या, मोलर मास है। अगर मुझे इसका मोलर मास चाहिए तो इसका मतलब है कि मुझे four moles of iron atom का वेट निकालना पड़ेगा, जो कि दो सौ चौबीस ग्राम है। तो दो सौ चौबीस ग्राम आयरन के लिए आपका इस सैंपल का वेट, हेमोग्लोबिन सैंपल का जो वेट आएगा वो मोलर मास होगा। तो वही हमने यहाँ पे किया है। तो कौन सा ऑप्शन सही है? पहले वाला ऑप्शन सही है। आई होप सबको ये क्लियर हुआ हो, ठीक है, कर लो नोट डाउन। तो एक लास्ट क्वेश्चन करेंगे, ठीक है, फिर हमारे ये फिफ्टीन क्वेश्चंस खत्म हो गए। तो ये जनरल क्वेश्चंस थे, mole concept वाले क्वेश्चंस मैंने अभी उठाए नहीं है, पहले ये देख लो, फिर mole concept के स्टार्ट करेंगे बेसिक बेसिक स्टार्टिंग से, ठीक है ना। पहले सिंपल करेंगे, फिर थोड़े आ, थोड़े मॉडरेट या हार्ड पहले ऐसे क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है ना। चलो लास्ट क्वेश्चन करते हैं, लास्ट क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है, ग्राफ का एक क्वेश्चन है। अब बोलोगे यहाँ पे ग्राफ कहाँ से आ गया, यहाँ पे ग्राफ कैसे आ गया? कोई दिक्कत नहीं है भाई, ईव देख लो, आ जाओ इधर आ जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। ग्राफ आ गया तो क्या क्या प्रॉब्लम हो रही है इससे? देखो इधर इसने ग्राफ बनाया number of atoms versus weight का ग्राफ। तो आप ऐसी इक्वेशन बनाओ जहां पे नंबर ऑफ एटम्स का वेट के वर्सेस ग्राफ बनाना है, कोई दिक्कत नहीं है, बना लेते हैं। देखो नंबर ऑफ moles का फॉर्मूला particles के रिस्पेक्ट में ये होता है, और नंबर ऑफ moles का फॉर्मूला वेट के रिस्पेक्ट में ये भी होता है। भाई नंबर ऑफ moles दोनों हैं तो आप बराबर कर सकते हो। तो एन अपॉन में N A is equal to W upon में मोलर मास। तो नंबर ऑफ particles मतलब number of atoms N is equal to N A upon में मोलर मास इनटू वेट। ये देखो आपकी बन गई equation y is equal to M X, क्योंकि ये लीनियर लाइन है पासिंग थ्रू द ओरिजिन, तो इस लाइन की इक्वेशन क्या हो जाएगी, y is equal to M X.
क्योंकि जो लीनियर लाइन ओरिजिन से पास होता है उसका वाई इंटरसेप्ट क्या होता है, जीरो होता है। वाई इंटरसेप्ट जीरो, तो y is equal to m x उसकी इक्वेशन होती है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो number of atoms versus Y का ग्राफ बनाना है, मतलब number of atoms versus weight का ग्राफ बनाना है, ठीक है ना। तो अब इसे कंपेयर कर लो इससे, तो इसका मतलब जो वेट का कोफिशिएंट है एन ए अपॉन में मोलर मास है, ये क्या है, इसका स्लोप है, और स्लोप आपको दे रखा है। यहाँ पर टेन थीटा की वैल्यू कितनी है भाई, स्लोप क्या होता है, स्लोप आपका इस लाइन का स्लोप क्या होता है, मतलब m, m is equal to tan theta. तो आपको थीटा की वैल्यू दे रखी है टेन इनवर्स है, तो आप इसे इधर ले जाओगे तो ये क्या हो जाएगा टेन थीटा। तो tan theta is equal to क्या है, वन पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर ट्वेंटी टू, ठीक है। तो स्लोप आपको ये दे रखा है, यहाँ पे स्लोप क्या है, एन ए अपॉन में capital M is equal to one point five into ten की पावर ट्वेंटी टू, समझ गए। तो एन ए की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है, पुट कर दो। तो एम इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, सिक्स इंटू टेन की power twenty three divided by one point five into ten की पावर ट्वेंटी टू, ये आ जाएगा। सॉल्व करो तो इसका आंसर कितना आएगा, चालीस आएगा, फोर्टी आ जाएगा। कर लो भाई सॉल्व, एक जीरो ऊपर बच जाएगी, ठीक है, एक जीरो ऊपर बच जाएगी, ये डेसिमल हटाओगे तो एक जीरो और आ जाएगा, तो ये हो गया छः सौ, ठीक है ना, छः सौ और डिवाइडेड बाय पंद्रह, तो पंद्रह काटूंगा भाई मैं, तो ये क्या हो जाएगा मेरा फोर, फोर आएगा नहीं क्या भाई, नहीं आ रहा क्या, एक जीरो ये बाईस, यही तो लिखा है भाई, तो सिक्स कोई फिफ्टी भाई आ जाएगा, फोर्टी आएगा, ठीक है ना भाई, फोर्टी आ जाएगा आपका, फोर्टी तो आ गया, तो ये फोर्टी हो गया। तो इस तरीके से हमने ग्राफ का क्वेश्चन किया है, ठीक है ना। कोई दिक्कत किसी को इसमें बताओ, कोई दिक्कत भाई? यहाँ पर हमने इक्वेशन अपनी तरफ से बनाई है, ये रहा number of atoms versus weight का, तो आप इसे लीनियर लाइन की इक्वेशन से कंपेयर कर लो, तो एक्स का जो कोफिशिएंट है स्लोप, तो हमारा डब्ल्यू का कोफिशिएंट क्या है, ये रहा स्लोप, तो टेन थीटा क्या होता है, स्लोप होता है, वही वैल्यू हमने रख दी, एन ए की वैल्यू पता है, मोलर मास आपका यहाँ से निकल आएगा, ठीक है। तो ये थे आपके फिफ्टीन क्वेश्चंस, अच्छे क्वेश्चंस हैं। तो आपके आप दो क्वेश्चंस हैं होमवर्क।
ये आपके होमवर्क है, नोट डाउन कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में चेक करूंगा, नेक्स्ट क्लास में चेक करूंगा क्या आ रहा है इसका आंसर, ठीक है। चलो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, ठीक है ना। आज के लिए इतना ही है, ठीक है, आज के लिए इतना ही है। फिर करेंगे नेक्स्ट क्लास में mole concept के क्वेश्चंस उठाएंगे, पहले ये देख लेंगे, फिर इसके बाद mole concept के क्वेश्चंस करेंगे। तो बेसिक से स्टार्ट करेंगे mole concept के। ये जनरल क्वेश्चंस थे तो इसलिए मैंने वैसे कराए हैं, अब mole concept के करेंगे, ठीक है। तो यहीं पे मैं एंड कर रहा हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, गुड बाय।